हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं दीपक, अपने चैनल DK DETECTION में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम आप लोगों को भिंडी की नई किस्म के बारे में बताऊंगा जो Advanta golden seeds ने 2021 में लॉन्च किया है। 2021 की ये नई वैरायटी है दोस्तों Advanta golden seeds की, बहुत ही बेस्ट लाजवाब भिंडी है दोस्तों। आप भी इसे लगाइए, इसके बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी दूंगा। तो दोस्तों, ये Advanta golden seeds की ADV 216 नंबर है, ADV 216 नंबर है दोस्तों। ये वैरायटी है, बहुत ही अच्छी वैरायटी है, आप भी इसे लगाइए दोस्तों। आप देखिए ये पूरा कितना हरा भरा दिखाई दे रहा है पूरा खेत दोस्तों, देख सकते हैं आप। इसमें फल की साइज़ दोस्तों लगभग 12 से 15-16 सेंटीमीटर तक है दोस्तों। इसकी लंबाई फल की, पांच धारी वाला फल है दोस्तों इसका, और हरा एकदम गहरा हरा रंग का इसका कलर है दोस्तों भिंडी का। दोस्तों इसे आप गर्मी में भी लगा सकते हैं और बरसात में भी दोस्तों लगा सकते हैं। इसे दोस्तों आप फरवरी से लेके पूरा अगस्त तक लगाई जाती है दोस्तों। ये भिंडी बहुत ही advanta, advanta की भिंडी जितनी भी है दोस्तों बहुत ही अच्छी है, लेकिन दोस्तों ये सबसे फर्स्ट नंबर की दोस्तों है, सबसे अच्छी क्वालिटी है इसमें दोस्तों। आप देख सकते हैं इसमें जो फली लगी हुई है दोस्तों कितनी नज़दीक नज़दीक लगी हुई है, और इसका पत्ती का झड़ाव भी नहीं हुआ। इसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत ही अधिक है, देख सकते हैं इसमें कोई रोग नहीं दिखाई दे रहा है दोस्तों। इसमें पूरा हरा भरा इसका हमें पौधा दिखाई दे रहा है। इसमें आइए देखते हैं, इसकी फलियां गिन लेते हैं कितनी फली लगी हुई है दोस्तों। देखिए नीचे इसमें इसकी दो शाखाएं निकली हैं दोस्तों। इसमें अधिक फूटा होता है शाखाओं का, लेकिन एक गर्मी में थोड़ा नज़दीक लगाई गई है तो फली गिनते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस अट्ठाईस उनतीस फलियां हैं दोस्तों इसकी। तो अभी दोस्तों हमारा ये जून चल रहा है, आज लगभग हो गया है 8 जून है, तो अभी तो हम लोगों के यहाँ लगभग जुलाई तक रहता है। तो दोस्तों आप अंदाज़ा लगा सकते हैं 50 से 60 फली इसमें आ जाती है। बहुत ही बेस्ट भिंडी है, इसकी पैदावार बहुत ही अच्छी है दोस्तों। हम बता दें इसे राधिका से ये बहुत ही 100% बता रहा हूँ, बहुत ही बेस्ट भिंडी है। हमारे यहाँ जो किसान भाई ने इसे लगाया है दोस्तों वो इसे बरसात में भी अब लगाएंगे, क्योंकि ये पहली बार लगाए थे तो थोड़ा कम ही लगाए हैं, लेकिन इस बार इसी की खेती पूरी बरसात भर, बरसात की खेती में पूरा इसी वैरायटी की खेती करेंगे। इसकी दोस्तों फल ऐसा आकर्षक है दोस्तों कि मंडी में जाते जाते ये बिक जाता है दोस्तों। अन्य भिंडी की अपेक्षा दोस्तों ये बहुत ही अच्छी है, देखने में भी अच्छी है दोस्तों। पांच धारी वाला भी है और गहरा हरा कलर का है दोस्तों, तो जिससे आकर्षक होता है। इस, इस भिंडी की तुलना कीजिए दो, दोस्तों, देखिए और इधर देखिए भिंडी लगी हुई है, इसकी देखिए साइज़ कितनी बढ़ गई है, इसकी पत्तियाँ झड़ झड़ गई है और इसकी जो मेन शाखा देखिए ख़त्म होने के कगार पे है। लेकिन इसका देखिए दोनों साथ ही में लगी है दोस्तों। देखिए इसकी पत्तियाँ कितनी हरी भरी स्वस्थ दिखाई दे रही हैं। इससे आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये रोग प्रतिरोधक क्षमता इसमें कितनी अधिक है दोस्तों। इसे लगाने के फ़ायदे हैं दोस्तों कि आपकी कम लागत में अधिक उपज देगा दोस्तों। देखिए कितनी भिंडियाँ हमारे लगी, कितनी भिंडी अच्छी दिख रही है। कम लागत का मतलब यही है दोस्तों कि इसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता अधिक होने की वजह से इसमें कम दवा का छिड़काव करना पड़ता है। और अगर आपको पैदावार अधिक लेना है दोस्तों तो आपको उसमें खाद तो देना ही होगा दोस्तों। खाद जितना ही मतलब कि क्या है, जितना आप देंगे उसमें उससे उतना मुनाफा ले सकते हैं आप। लेकिन दोस्तों इसकी कीमत छः हज़ार रुपये प्रति के जी है दोस्तों। छः हज़ार रुपये प्रति प्रति के जी है दोस्तों, बहुत महंगा है। फिर भी जितना इसकी पैदावार है, रोग प्रतिरोधक क्षमता इसकी अच्छी है, उसके अपेक्षा सस्ती है दोस्तों, क्योंकि इसमें जितनी लागत लगाएंगे उसकी अपेक्षा आपको पैदावार देती जाती है भिंडी। ये भिंडी बहुत ही बेस्ट है। इसकी खासियत यह है दोस्तों कि इसकी, इसका बढ़ाव कम है, अधिक पैदावार देती है और रोग प्रतिरोधक क्षमता इसकी बहुत अधिक है। तो दोस्तों अब भिंडी के लिए और क्या चाहिए दोस्तों? तो दोस्तों ये रही थोड़ी सी जानकारी। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और शेयर ज़रूर करना दोस्तों। धन्यवाद।